की पत्री बारहवें अध्याय में ग्यारहवें अध्याय में जिन विश्वास योद्धाओं का इतिहास बताए, कह रहे वे बादल के समान हमें घेरे हुए हैं, तो हर एक रोकने वाली वस्तु और उलझाने वाले पाप को छोड़कर आगे बढ़ें। तो हमारा नज़र किस पर होना चाहिए? यीशु मसीह पर होना चाहिए। उन पुराने करार के भक्तों को देखते हुए नहीं, बल्कि प्रभु यीशु मसीह पर नज़र रखकर आगे बढ़ना चाहिए। और यह कलीसिया सताव और कष्ट और क्लेश से होकर गुजर रहे हैं, जिसके कारण कहते हैं यह दुख की वेला में मसीह की ओर देखना चाहिए। और मसीह ने वो दुख को सहा क्यों? क्योंकि आगे जो आनंद रखा था उसको प्राप्त करने के लिए वो दुखों को सह लिया। वैसा ही हमारे लिए भी वायदे किए गए वो आनंद, उसको प्राप्त करने के लिए हम भी दुख सहने वाले हो जाएं, यही वो यहाँ कहते हैं। उसके बाद कहते हैं कि यदि आप दुख क्लेश से होकर गुजर रहे हैं तो वह इस बात का प्रमाण है परमेश्वर आपसे प्रेम करते हैं। तो उदाहरण का रहे हैं, एक पिता जो अपने बच्चे से प्रेम करता है, जो उसका असली बच्चा है, तो उसको ताड़ना देता है। वैसा ही ये परमेश्वर भी जो उनका संतान है उनको ताड़ना देते हैं। वो ताड़ना देते इसलिए कि इसलिए नहीं कि वो नाश हो जाएं। एक पिता अपने बच्चे पर प्रेम करते हुए जैसा देखते हैं देते हैं, वैसा परमेश्वर हम उनके संतानों को ताड़ना देते हैं कि हम हमारी तीन गुण से क्या फायदा है?
जीवित पवित्रता की तरफ और धर्म का प्रति।
हाँ, क्या हो जाए, हम जीवित रहेगा। दूसरा, परमेश्वर की पवित्रता के भागी हो जाएगा। तीसरा, धर्म का प्रतिफल प्राप्त करेंगे। तो यह दुख और क्लेश सहने से होने वाली ये फायदाएं हैं, इसलिए वह ताड़ना समझकर सहने के लिए कह रहे हैं। और आगे बारह पद से एक बार पढ़ें इब्रानी की पत्री बारहवां अध्याय उसका बारहवां पद से।
इसलिए ढीले हाथों और निर्बल घुटनों को सीधे करो और अपने पाँवों के लिए सीधे मार्ग बनाओ कि लंगड़ा भटक न जाए पर भला चंगा हो जाए। सबसे मेल मिलाप रखो और उस पवित्रता के खोजी हो जिसके बिना कोई प्रभु को कदापि न देखेगा। ध्यान से देखते रहो, ऐसा न हो कि कोई परमेश्वर के अनुग्रह से वंचित रह जाए या कोई कड़वी जड़ फूट कर कष्ट दे और उसके द्वारा बहुत से लोग अशुद्ध हो जाए। ऐसा न हो कि कोई जन व्यभिचारी या एसाव के समान अधर्मी हो, जिसने एक बार के भोजन के बदले अपने पहलौठे होने का पद बेच डाला। तुम जानते हो कि बाद में जब उसने आशीष पानी चाही तो अयोग्य गिना गया और आंसू बहा बहा कर खोजने पर भी मन फिराव का अवसर उसे न मिला।
इसलिए ढीले हाथों और निर्बल घुटनों को सीधे करो और अपने पांवों के लिए सीधे मार्ग बनाओ कि लंगड़ा भटक न जाए, भर भला चंगा हो जाए। विश्वासियों की आत्मिक दशा यह जानकर लेखक कह रहे हैं, जो हाथ ढीला हो गया और घुटना निर्बल हो गया, इसका मतलब कुछ कर भी नहीं पा रहे, कहीं जा भी नहीं पा रहे, मसीह में बढ़ नहीं पा रहे हैं। एक प्रकार से इस इब्रानी कलीसिया के विश्वासियों में कई बार ऐसा, कई लोग ऐसे पाए जा रहे हैं कि वे आगे बढ़ नहीं पा रहे। तो कह रहे हैं हाथों को क्या करो, सीधा कर, और घुटने जो निर्बल हुए उसको भी क्या करो, सीधा कर, और अपने पाँव के लिए सीधे मार्ग बनाओ कि लंगड़ा भटक न जाए पर भला चंगा हो जाए। इसका मतलब मार्ग सीधा नहीं है, वो एक अपंगवती, एक लंगड़ा, जो रोड या मार्ग अच्छा नहीं है उस पर चलना कठिन है। यदि शारीरिक रूप में कमजोर है तो अभी रास्ता अच्छा है तो थोड़ा बहुत क्या कर सकता है, चल सकता है। तो यहां कह रहे मार्ग क्या करो, सीधा करो। इसका मतलब प्रभु में बढ़ने से रोकने वाली वो बात, उन बातें जो रुकावट के रूप में पाए जा सकते हैं रास्ते में, वो सबको क्या करो? सीधा करो। जब यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला यीशु मसीह के लिए मार्ग तैयार करने के लिए आया, वहां भी यही बात इस्तेमाल किया गया। मार्ग क्या करें? सीधा करने के लिए आया। ये मार्ग सीधा करने के लिए जो <clears throat> शब्द यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले तक आते समय लिखा है, मसीह के लिए मार्ग तैयार करो, उसका अर्थ क्या है? एक देश का राजा किसी गांव में जाना चाह रहा है, तो उन दिनों में आज जैसा रोड नहीं पाए जाते। तो राजा आने से पहले उसके लिए एक नया मार्ग क्या करता है? तैयार कर। जहां जा रहे हैं वहां पाए, यदि मान लीजिए उसमें पहाड़ है तो पहाड़ को भी क्या कर देता? काट कर रोड सीधा कर देता था। यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला यीशु मसीह के लिए जो मार्ग तैयार करने के लिए आया, वहां जो बातें लिखा है यही अर्थ में लिखा है। यहां भी एक प्रकार से वो कह रहे हैं कह रहे हैं रोड को क्या करो? सीधा करो, ताकि लंगड़े भी क्या कर सके आसानी से। एक बात ये जानना है, एक कलीसिया के हर विश्वासियों का आत्मिक स्तर एक समान नहीं रहता है। Praise the Lord. विशेष करके सेवकगण ये बात को जानना है, हर विश्वासी का आत्मिक स्तर एक समान नहीं रहता। कुछ लोगों का हाथ ढीला है, कुछ लोगों का घुटना है निर्बल है, कुछ लोग लंगड़ा भी है, है? नहीं समझा? कुछ विश्वासी लंगड़े के समान है। तो करना क्या है? मार्ग को सीधा करो। एक प्रकार से अभिषिक्तों के रूप में हमारा कर्तव्य यही है। ये पादरी साहब, अभी जो पादरी साहब आया, घड़ी देखो पहले, हम्म जो मार्ग कहने का मतलब विश्वासी लोग, हर एक विश्वासी एक बराबर एक बराबर नहीं है। कुछ लोग हाथ के ढीले हैं, घुटने के निर्बल हैं, और कुछ लंगड़ा भी है। इसका मतलब यह नहीं है उठाकर फेंक दो।
हेलो, समझ रहा है क्या करना चाहिए? मार्ग थोड़ा सीधा करें। यदि मार्ग अच्छा है तो लंगड़ा भी कई बार चल सकता है, कई बार दौड़ेगा भी है। मार्ग अच्छा है तो कई बार लंगड़ा भी दौड़ सकता है। तो हमारा कर्तव्य यही है कि हम ऐसे लोगों के लिए क्या करें, मार्ग को तैयार करें। तो केवल हम ही नहीं, हर विश्वासियों का भी कर्तव्य वही है। एक प्रकार से पिछले अध्याय में, दसवां अध्याय में वो कह रहे हैं, एक दूसरे को समझाओ, एक दूसरे को उस्काओ। यह सब क्या है? यह ढीले हाथों को मजबूत करने का और निर्बल घुटनों को मजबूत करने का, सीधा करने का, और लंगड़ों को चलने के लिए सीधा मार्ग बनाने का है। तो ये प्रकार से इब्रानी कलीसिया के विश्वासियों की आत्मिक स्तर को समझकर लेखक यह बात को कह रहे हैं। उसका चौदह पद, या लंगड़ा और ये, ये पांवों के लिए सीधे मार्ग बनाओ कि लंगड़ा भटक ना जाए, पर पर भला चंगा हो जाए। हाँ जी,
एक एग्जाम्पल दीजिए इसमें सर,
हाँ
एक एग्जाम्पल जो कलीसिया से संबंधित जो बातें होती है।
देखिए, ये बात सच है, फिर से कह दूं, हम एक एक प्रकार से पा, पासवान होने के कारण हर विश्वासियों के प्रति हमारी एक नजरिया रहता है, ये विश्वासी ऐसा होना चाहिए। नहीं है? नहीं है क्या? कुछ विश्वासियों के प्रति हमारा इच्छा क्या है? वो अच्छा गाता है, वो अच्छा ही गाता रहे, प्रचार करने वाला अच्छा ही प्रचार करते रहे। लेकिन हम उनमें से कुछ लोग जो है, जो ये काम नहीं कर सकता है, जो गाना गाने की क्षमता नहीं है, प्रचार करने की क्षमता नहीं है, हो सकता है अच्छा से प्रार्थना करने का भी क्षमता नहीं है, तो हम उनको क्या कर देता है? हाँ, एक प्रकार से नजरअंदाज करते हैं। नहीं है क्या? नहीं है, एक प्रकार से करते हैं। लेकिन हम देख लें कि जो हम कह रहे हैं वो वो प्रार्थना नहीं कर सकता है, उसे प्रार्थना करवा कर देखना। हो सकता है पहली बार करेगा ना, पक्का गड़बड़ करेगा, हो सकता है उल्टा ही प्रार्थना करेगा। लेकिन चार पांच बार करके देखें, हो सकता है पहले से जो अच्छा प्रार्थना कर रहा है उससे अच्छा प्रार्थना करेगा वो।
हालेलुया।
Praise the Lord. उसका उदाहरण यह है। यहाँ क्या कर है, मार्ग को सीधा करें, किसके लिए? लंगड़े के लिए। तो लंगड़ा भटक ना जाएगा, फिर फिर यह कैसे होगा? रोड सीधा होने से लंगड़ा चंगा होगा क्या? ये ठीक है, भटक ना जाए वो समझ में आता है। यदि रोड सीधा नहीं है तो क्या हो सकता है, थोड़ा वो भटक सकता है। लेकिन रोड सीधा करने से लंगड़ा चंगा कैसे होगा? यही है कलीसिया की विशेषता। यहाँ जो लंगड़ा कर रहा है, शारीरिक रूप में जो लंगड़ा वो नहीं है, कौन है ये? आत्मिक लंगड़ेपन है। यदि हम उनके लिए सीधा मार्ग बनाकर दें, अर्थात जिस रास्ते पर उसको चलना चाहिए वो रास्ता दिखा दें, तो जरूर आगे जाकर वो चंगा हो जाएगा। कई बार हम जिस व्यक्ति के प्रति ज्यादा आशा नहीं रखता कि वो हमारे लिए, कलीसिया के लिए आशीष का कारण ठहरेगा, वही व्यक्ति हो सकता है आगे जाकर सबसे बड़ा आशीष का कारण ठहरता है। नहीं है, कई बार होता है। जिस व्यक्ति के बारे में हम सोचते हैं ये कलीसिया के लिए कोई काम का नहीं है, आगे जाकर कलीसिया के लिए और पासवान के लिए भी सबसे आशीष का कारण वही व्यक्ति ठहरता है। वो कौन है मालूम? वो ये लंगड़ा है। ये लंगड़ा है, हम उसके लिए क्या बना कर देना है? सीधा मार्ग। सीधा मार्ग यदि बनाकर, उसका अच्छा उदाहरण पौलुस है। इतना बिगड़ा हुआ था, नहीं है क्या? लेकिन प्रभु ने उसको पकड़ लिया और उसके लिए क्या बनाया? सीधा मार्ग। आगे जाकर प्रभु की महिमा के लिए इतिहास में सबसे ज्यादा इस्तेमाल किया जाने वाला व्यक्ति बन गया है। तो कलीसिया में हर व्यक्ति हर प्रकार का रहेंगे, उसमें कुछ तो हाथ से निर्बल, ढीला, घुटने से निर्बल और लंगड़ा भी पाए जाएंगे। तो हमारा कर्तव्य है, पासवान या विश्वासी, यहाँ केवल पासवान की बात नहीं कर रहे, विश्वासियों का, हर विश्वासी कलीसिया से बात कर रहे लेखक, कि हम उनके लिए क्या बनाएं? सीधे मार्ग बना दें ताकि वो भटक ना जाएं, फिर भला चंगा हो जाए। ये पृष्ठभूमि समझना चाहिए। कलीसिया सताव के कारण क्या होने जा रहा है? पीछे हटने जा रहा है।
और और भी कई कारण होगा। कई कारण मतलब जब प्रभु में आने के, अगर मसीह में आने के कारण पहले यहूदियों में पाए जाने वाली कोई रिचुअल्स वहां नहीं है, कोई रीति रिवाज नहीं है। विद्वान के अभिप्राय में यहूदी लोग मसीहियों के बारे में यह कहा करता था, ये लोग नास्तिक लोग हैं। कौन ये लोग? कौन है? नास्तिक लोग, क्योंकि इनके पास आराधना का कोई विधि वाला नहीं है, कोई क्रियाकर्म नहीं है, फिर क्या ना ये नास्तिक है, यही कहा करता था। तो उस वक्त कई लोगों को लगा कि पहले जहां था वो ठीक था, तो एक प्रकार से क्या हो गया भाई, लंगड़ा हो गया। कह रहा है उसके लिए मार्ग क्या कर दो, सीधा कर दो। तो हर व्यक्तियों की अवस्था को या उनके हालात को जानकर हम उनसे बर्ताव करें तो आगे जाकर हो सकता है वो परमेश्वर की कलीसिया के लिए आशीष का कारण है। यह भी याद रखना, हर विश्वासी परमेश्वर की कलीसिया के लिए आशीष का कारण ठहरा ठहरेगा यह भी नहीं सोचना चाहिए। पौलुस के साथ भी नहीं हुआ, नहीं है। पौलुस के साथ सेवा कर किए हुए सेवा किए हुए लोग कई लोग आखिर में क्या कर दिया, क्या हो गया, चले गए। वो पौलुस के साथ रहा मतलब वे परमेश्वर के साथ सेवा करने वाले रहे, साधारण लोग नहीं। किसी भक्त ने कहा सौ प्रतिशत विश्वासियों को स्वर्ग ले जाने के लिए कोई पादरी सोचना नहीं है। क्या बोला? सौ प्रतिशत विश्वासी स्वर्ग जाएगा सोचकर कोई पादरी सेवा नहीं करना चाहिए। साउथ में एक कलीसिया है, कहता है उनके बारे में, वो पादरी उसी विश्वासी को चर्च में आना देता है, उनको लगे कि वो स्वर्ग जाने लायक है। नहीं समझा? वो उनको चर्च में आना देता है जो पादरी को लगना चाहिए कि वो स्वर्ग जाने लायक है, उन्हीं को ही कहाँ आने देता है चर्च में। यह कहाँ तक सही है? क्योंकि पादरी जानेगा तो क्या जानेगा, हृदय को नहीं जानेगा। कई बार हम बाहरी रूप में लोगों को देखते हैं और आंकलन करते हैं, ये ऐसा होगा, अच्छा होगा, भला होगा, है, लेकिन वो सही होना जरूरी नहीं है। इसलिए परमेश्वर कहता है मैं बाहरी रूप नहीं क्या देखता हूँ, हृदय को देखता हूँ। तो प्रतीक्षा ये करना, हमारी आशा ये होना चाहिए सबके सब प्रभु की महिमा के लिए इस्तेमाल हो, लेकिन प्रतीक्षा ये नहीं करना चाहिए सब इस्तेमाल हो जाए, होगा करके। प्रयत्न ही होना चाहिए, प्रयत्न होना चाहिए, प्रयत्न जरूर करना चाहिए, लेकिन आशा पूरा पूरा रखना नहीं है। दूसरा, हम उनके लिए क्या करें, प्रार्थना करें तो प्रभु अपनी महिमा उनके जीवन में प्रकट करेगा। यदि प्रभु की योजना के अंतर्गत है वो जरूर इस्तेमाल हो जाएगा।
तो निर्बल विश्वासी जो प्रभु में वचन में मजबूत नहीं है, उन्हें हमें उनको उनको प्रोत्साहन देकर, उनके लिए अवसर देकर प्रभु की महिमा के लिए इस्तेमाल करना चाहिए। चौदहवां पद, सबसे मेल मिलाप रखो उस और उस पवित्रता के खोजी हो जिसके बिना कोई प्रभु को कदापि न देखेगा। सबसे मेल मिलाप रखो। लेखक कह रहे हैं सबसे क्या करना चाहिए? मेल मिलाप। सबसे मेल मिलाप हो जाएगा। हेलो, सबसे मेल मिलाप हो सकता है क्या? है? नहीं हो सकता। जो अनुचित काम करते रह रहे हैं उनके साथ हमारा मेल मिलाप हो सकता है क्या? नहीं है। इसलिए पौलुस रोमियों की पत्री में लिखते वक्त कहता है, जितना संभव हो सके सबसे क्या करे? मेल मिलाप। वहां वो बात कह रहे हैं एक प्रकार से जितना हो सके, इसका मतलब सबसे प्रतीक्षा नहीं करना, लेकिन हम प्रयास यह करें कि सबसे क्या रखें, मेल मिलाप करें। हमारी कलीसिया में मैं जब छोटा था, एक बुजुर्ग माँ थी, वो हर बीच बीच में हर, हर हफ्ता गवाही देती थी, लेकिन दो तीन महीने में एक बार वो अक्सर कहा करती थी, मैं सबसे मेल मिलाप रखती हूँ। मतलब वो गवाही में ये बात को कहती है, किसी से मुझे कोई मनमुटाव नहीं है। वो कलीसिया में उस बात की गवाही देती है। वो वो हिम्मत था उनको, अभिषिक्त स्त्री थी वो, भविष्यवाणी करती थी वो। उनके उनके आखिरी समय में भी वो कलीसिया में खड़ी होकर बोली थी वो, मेरा दिल परमेश्वर के सामने इस बात के प्रति सौ प्रतिशत हियाव के साथ है, किसी के साथ मेरा कोई मनमुटाव नहीं है। एक प्रकार से हमारी भी प्रार्थना ये होना चाहिए क्या, सबसे मेल मिले। इसका अर्थ यह नहीं है कि अनुचित काम करने वालों के साथ उसके कामों में भी क्या करें, मेल मिलाप करें, वो नहीं। प्रभु में जो है उनके साथ हमारी मेल मिलाप। ये इसका कहने का करते तात्पर्य क्या है, ये कलीसिया में भी ऐसी कुछ लोग हैं जिसमें क्या नहीं है, मेल मिलाप नहीं। पहले कई बार हम प्रभु से प्रार्थना करते, प्रभु पहले शताब्दी के समान कलीसिया को बना दे।
तो आपका कलीसिया कुरिन्थ की कलीसिया समान हो गया तो, यदि आपकी कलीसिया कुरिन्थ के कलीसिया के समान हो गया तो ग्रुप कितना है वहां? कितना ग्रुप है कुरिन्थ की कलीसिया में? कितना ग्रुप हो गया था? तीन। पौलुस का, अपुल्लोस का, पतरस का, चौथा एक बोला हम तुम किसी का नहीं, हम मसीह का पक्ष है। कितना हो गया था? चार ग्रुप। व्यभिचार करने वाला वहां का सेक्रेटरी है, नहीं है? पौलुस कहता उस दुष्ट को कलीसिया से, इसका मतलब दुष्ट भी कहाँ है? पहली सदी में यीशु मसीह के चेले लोग जीवित रहते वक्त उनके द्वारा भी स्थापित किए गए कलीसिया में सब विश्वासी पवित्र नहीं था, सब विश्वासी परमेश्वर के वचन के अनुसार चलने वाले नहीं थे। जब पौलुस फिलिप्पियों की पत्र लिखते हैं, वहां दो बहनें थी, झगड़ा करते थे। कितनी अच्छी कलीसिया। हेलो, फिलिप की कलीसिया पौलुस की सबसे पसंदीदा कलीसिया, वहां भी दो बहनें क्या कर रहे थे? झगड़ा कर। पौलुस बोल रहे हैं, हे बहनें झगड़ा मत करना। इसका मतलब यही है, हम कभी ये ना सोचें कि हम जैसा सोचते हैं कि कलीसिया सौ प्रतिशत कोई समस्या बिना चले। पहली सदी का कलीसिया नहीं चला है तो इक्कीसवां सदी का कलीसिया कैसे चलेगा? प्रभु सामर्थ्य है, कर सकता है। प्रार्थना भी हमारी वही होना चाहिए। Praise the Lord. मैं इस बात इसलिए कह रहा हूं, कई कलीसिया में ऐसी समस्याओं के सामना कर रहे हैं, इसलिए इस बात को कर रहा हूं। मेरी कलीसिया में नहीं है प्रभु की दया से। Praise the Lord. लेकिन कई हमारी ऐसा अन्य कलीसियाएं हैं जहां ऐसी कई परेशानियों परेशानियों का सामना वे कर रहे हैं, अगुवे के रूप में पासवान लोग। तो हम उनके लिए क्या करना चाहिए? मार्ग सीधा करना चाहिए। उसके लिए प्रयास यही है कि वो प्रभु में आ जाएं, प्रभु में बने रहें, वचन के अनुसार चले। उसके लिए जो करना चाहिए, उसके लिए जो करना चाहिए वो हम करने वाले हो जाएं, ताकि वे क्या हो जाएं? चंगे हो जाएं, लंगड़ा चंगे हो जाएं। थोड़ा आवाज बढ़ा देना या।
इसलिए पौलुस इस बात को या लेखक इस बात को कह रहे हैं, सबसे क्या रखें? मेल मिलाप रखें और उस पवित्रता की खोजी हो जिसके बिना कोई प्रभु को कदापि ना देखेगा। पवित्रता की खोजी, इसका मतलब पवित्र बनने के लिए प्रयास करने वाला होना चाहिए, क्योंकि पवित्रता बिना कोई परमेश्वर को देखेगा नहीं। क्योंकि परमेश्वर स्वयं परमेश्वर ने कहा, मैं जैसा मैं पवित्र हूं वैसा तुम भी पवित्र बनो। पवित्र बनने की एक तरीका क्या है? ऊपर बोला है, क्या है? परमेश्वर हमें ताड़ना देता है, उसका एक प्रतिफल क्या है? पवित्रता। परमेश्वर की पवित्रता का हम भागी हो जाएं तो हमारी जीवन में उठने वाली विपरीत परिस्थिति, कष्ट और क्लेश, वो हमें परमेश्वर के पवित्रता की भागी बना देता है। यहां कह रहे हैं हम पवित्रता की खोजी हो। खोजी हो मतलब खोजना, मतलब किसी भी चीज को जो हम चाहते हैं उसको ढूंढ कर निकालना है। कहा इसका मतलब हमारे अंदर पवित्रता के लिए एक इच्छा उत्पन्न होना चाहिए। मुझे क्या बनना है? पवित्र बनना है। ये परमेश्वर से मेरी प्रार्थना ये होना चाहिए, प्रभु आज जैसा चाहता वैसा पवित्र बनने की इच्छा मेरे अंदर डाल। तो पवित्रता की खोजी होगा, उससे फायदा क्या होंगे? आप प्रभु को देखेंगे। इस पृथ्वी पर रहते वक्त भी यदि हम पवित्रता के लिए अपने आप को समर्पित करके उसके लिए खोजी हो जाएं तो हम परमेश्वर को देखेंगे। दूसरा अर्थ भी यही है, हमारे लिए वायदा किया क्या है? अनंत जीवन का विश्राम है कि नहीं? हेलो, क्या वायदा किया है? अनंत जीवन का विश्राम। वहां कौन रहता है? परमेश्वर। उसको देखना है तो भी पवित्रता चाहिए। इसका मतलब स्वर्ग जाना है तो भी क्या चाहिए? पवित्रता। इसलिए कहा यदि पवित्रता की खोजी हो, हो पवित्रता की खोजी हो ताकि प्रभु को देखें, इसका मतलब पवित्रता की खोजी नहीं है, पवित्र ना बने रहता है तो परमेश्वर को कभी देख नहीं सकेगा, अर्थात स्वर्ग में नहीं जाएगा। तो हम अपने आप को परमेश्वर के हाथों में समर्पित करके पवित्रता के लिए उसकी खोजी रहने वाले हो जाएं।
पंद्रहवां पद, ध्यान से देखते रहो, ऐसा ना हो कोई ऐसा ना हो कि कोई परमेश्वर के अनुग्रह से वंचित रह जाए या कोई कड़वी जड़ फूट फूट कर कष्ट दे और उसके द्वारा बहुत से लोग अशुद्ध हो जाएं। ध्यान से देखते रहो, ध्यान से देखते रहो। इसका मतलब मैंने कई बार कहा था, नक्षत्रों पर नजर रखने वाले ज्योतिषी लोग कैसे उसको देखता है, वैसा ध्यान से देखते रहो। क्या बात की? ऐसा ना हो कि, कि कोई परमेश्वर के अनुग्रह से वंचित रह जाए। परमेश्वर के अनुग्रह से कोई वंचित ना हो, उसके लिए क्या करना चाहिए? ध्यान से देखना चाहिए, स्वयं भी देखना चाहिए, हम एक दूसरे पर भी देखना चाहिए कि वो परमेश्वर के अनुग्रह से वंचित हो रहा है कि नहीं है। तो क्या करना पड़ेगा? उनको समझाना पड़ेगा और उस्काना पड़ेगा। इसलिए कह रहे ध्यान से देखो, या कोई कड़वी जड़ फूट कर कष्ट दे और उसके द्वारा बहुत से लोग अशुद्ध हो जाएं। क्या लिखा है? कड़वी जड़ फूट कर। कड़वी जड़ मतलब एक पौधा जिसका जड़ क्या है? कड़वा है। यदि जड़ कड़वा कड़वा है तो पौधा भी क्या रहेगा? कड़वा रहेगा। पौलुस किसके बारे में कह रहे हैं? कलीसिया के बारे में। इसका मतलब कलीसिया में भी ऐसा कई कड़वा जड़ क्या हो सकता है? फूट निकल सकता है, तो दूसरे को भी क्या करेगा? वो अशुद्ध करेगा। मूल रूप में यह गलत शिक्षा है और अशुद्धता है। ऐसे विश्वासी, ऐसे लोग जो गलत शिक्षा के अधीन होते हैं और गलत आदत के अधीन होते हैं, उनके बारे में कह रहा वो कौन सा है? कड़वी जड़ है। व्यवस्थाविवरण की पुस्तक में जब परमेश्वर इस्राएलियों से बातें करते वक्त ये बात का ये बात कहे थे। एक बार व्यवस्थाविवरण उसका उनतीस ट्वेंटी नाइन उसका सत्रह पढ़िए। व्यवस्थाविवरण उनतीस का सत्रह।
तब तुमने उसकी कैसी कैसी घिनौनी वस्तुएं और काठ, पत्थर, चांदी, सोने की कैसी मूर्तें देखी।
हम्म
इसलिए ऐसा न हो कि तुम लोगों में ऐसा कोई पुरुष या स्त्री या कुल या गोत्र के लोग हों जिनका मन आज हमारे परमेश्वर यहोवा से फिर जाए और वे जाकर उन जातियों के देवताओं की उपासना करें। फिर ऐसा न हो कि तुम्हारे मध्य ऐसी कोई जड़ हो जिससे विष या कड़वा बीज उगा हो,
आ लेखक उस बात को एक प्रकार से कोट कर रहा था। यहाँ क्या हो रहा था इजरायली लोगों में? इजरायली लोगों के चेतावनी दे रहे हैं कि सच्चा खुदा को छोड़कर जो ईश्वर नहीं है उसके पीछे चले गए और दूसरों को उसकी ओर क्या करने लगा, खींचने लगा। बोला वो कौन सा है, कौन सा जड़ा है? दो शब्द लिखा है, कौन सा है वो?
जिससे विष या कड़वा बीज उगा हो।
आ कौन सा? विष और कड़वा। कड़वा चीज खाएं तो हो सकता है ज्यादा नुकसान ना हो, लेकिन जहर खा लिया तो। हेलो, मेरी बात को समझ है? विष या कड़वा जड़, इसका मतलब सच्चा खुदा को छोड़कर अन्य जो ईश्वर नहीं है वो ईश्वर है कहकर कहने वाले और उसकी आराधना करने वाले। और उतना ही नहीं, वे लोग दूसरों को भी उसकी ओर क्या कर रहे हैं, खींच रहे हैं। उनके बारे में व्यवस्था पुस्तक में लिखा है। वही बात या उसी बात को स्मरण करके उसने यही शब्द यहां लिखा है। कौन सा? कड़वी जड़ फूट निकले। अर्थ परमेश्वर की सच्चाई से हटकर, गलत शिक्षा के अधीन होकर, गलत बातें, गलत आराधना, गलत संगति, इसके बारे में सिखाने वाले और बताने वाले वे कड़वे जड़ कड़वे जड़ के समान है। वे दूसरों को भी क्या करेगा, अशुद्ध करेगा। दूसरों को भी सच्ची आराधना से क्या कर देगा, दूर कर देगा। इसलिए कह रहे उनसे क्या करो, ध्यान से देखो। हेलो, यद्यपि यहां अगुओं से बात नहीं कर रहा है, विश्वासियों से बात कर रहा है, तो अभी एक प्रकार से हर अगुवे इस बात पर सतर्क रहना चाहिए कि कोई भी एक विश्वासी गलत शिक्षा या सच्चा खुदा से दूर होने वाली बातें लेकर आए तो उसको समझा दे, समझ कर भी नहीं मान रहे उसको निकाल दे, ताकि दूसरे लोग उसके उसके द्वारा उस गलत बात के अधीन ना हो। इसलिए कर ध्यान से देखो।
हर विश्वासियों का भी कर्तव्य है। एक विश्वासी ऐसी कड़वी जड़ के अधीन हो गया, गलत शिक्षा के अधीन हो गया, परमेश्वर के अनुग्रह से दूर हो रहा है, उसको ध्यान से देखना और उसको समझाना ताकि आगे जाकर वो ऐसा काम ना करे। ऐसा करने से क्या होगा? दूसरे लोग भी क्या हो जाएंगे? अशुद्ध हो जाएगा। ये ना हो, इसलिए कह रहे हैं ध्यान से देखो। और आगे सोलह पद, ऐसा ना हो कि कोई जन व्यभिचारी या एसाव के समान अधर्मी हो, जिसने एक बार के भोजन के बदले अपने पहलौठे होने का पद बेच डाला। ये कहने के बाद बोल रहे हैं, उसका एक उदाहरण दे रहा है। कौन है उदाहरण? किस बात के लिए? कड़वी जड़ फूट निकला, उसका एक उदाहरण क्या है वो? ऐसा ना हो कि कोई जन व्यभिचारी या एसाव के समान अधर्मी हो। यहां जो व्यभिचारी जो शब्द लिखा है वो शारीरिक व्यभिचार है, उससे बढ़कर सच्चा परमेश्वर को छोड़कर दूसरे को ईश्वर करके जो मानने के लिए कह रहे जा रहे हैं, उसके बारे में पुराने नियम में हर जगह पर व्यभिचारी शब्द इस्तेमाल किया है। सच्चा परमेश्वर को छोड़कर जो परमेश्वर नहीं है उनके पीछे जाने वालों को वो व्यभिचारी है। यहां अन्यथा अन्य बात अन्य जो साधारण जो व्यभिचारी जो शब्द जिसके लिए इस्तेमाल कर रहे हैं उसका भी इसमें जिक्र है इसमें। तो समझ लो एक प्रकार से पहली सदी की कलीसियाओं में ये बातें पाए जाते थे। कह रहे हैं ऐसा नहीं होना है तो क्या करना चाहिए? क्या करना चाहिए? ध्यान से देखना चाहिए, ध्यान से देखो। या ऐसा ना हो कि कोई जन व्यभिचारी या एसाव के समान अधर्मी हो। एसाव के बारे में उत्पत्ति के पुस्तक में कहीं भी अधर्मी लिखा नहीं है। उत्पत्ति के पुस्तक में कहीं भी एसाव को क्या नहीं लिखा है? अधर्मी नहीं लिखा। अधर्म का काम किया है तो क्या किया वो? अधर्म का कोई काम किया है वो? अधर्म का काम ऐसा कुछ नहीं किया। अधर्म का किए काम किया तो उसने जाकर अन्य जाति स्त्रियों से क्या कर दिया? शादी कर लिया, ताकि उसका माँ बाप क्या हो जाए, परेशान हो जाए। उसको तंग करने के लिए काम किया था वो, वही उसका अधर्म का काम। लेकिन यहां जो उसका अधर्म के काम के रूप में क्या कह रहा है, पहला उठे पद को क्या कर दिया? बेच दिया। किस लिए?
एक टाइम का भोजन। मैंने कल बोला था, चतुर याकूब क्या कर रहा था? है लाल कलर का दाल का क्या बनाया, घीर बनाकर उसको दिखाया। वो देखकर क्या हो गया? पहला उठे पद को क्या कर दिया? पहला उठे पद का विशेषता क्या है? पिताजी की आधा संपत्ति उसका है। पहला उठा मतलब पिताजी की आधी संपत्ति, और पिता को बाकी कितने भी बचे हो, बाकी संपत्ति बाको बाकी में बांटेगा। आधा संपत्ति सीधा सीधा किसको मिलेगा? पहला उठे को। और पिता के बाद उस परिवार का अधिकारी कौन रहेगा? कौन रहेगा? पहला उठा। और दूसरी एक विशेषता, पहला उठे का पद कोई अपने आप को नहीं मिलता, कोई अपने आप लेता नहीं, बल्कि परमेश्वर के अनुग्रह से वो बनाया जाता है। नहीं समझा? पहला उठा पद कोई अपने आप लेता है क्या? नहीं लेता है क्या? नहीं है। वह परमेश्वर के अनुग्रह से उसका मां बाप का पहला बच्चा होकर जन्म लिया है, तो परमेश्वर की ओर से उसको मिला हुआ अनुग्रह है। कौन सा? पहला उठा पद। उसको उसने क्या कर दिया? बेच दिया। एक समय का भोजन के लिए क्या बेच दिया? एक प्रकार से आधा संपत्ति बेच दिया। नहीं है, उसको क्या मिलने वाला था? पहला उठा होने के कारण पिता के आधा संपत्ति मिलता, तो उसने क्या कर दिया? एक समय का भोजन के लिए क्या कर दिया? आधा संपत्ति ही बेच दिया। है? सुना नहीं है किसको?
एसाव को एसाव को समझदारी थी कि नहीं?
समझदारी
एसाव के पास समझदारी थी।
पहलौठे पद को बेचने का समझ था कि नहीं, ये पूछे।
नहीं नहीं, उसको मालूम है वो पहला उठा है। पहला उठा उन दिनों में पहला उठों को जो मिलता था वो अधिकार उसको मालूम है, उसको समझ जरूर था। अब वही बोल रहा ना, जरूर समझ था उसको। वह क्या था? वह तत्काल जो उसकी परिस्थिति है उसको लगा अभी भोजन नहीं मिलेगा तो क्या हो जाएगा। वही बोला वहां नहीं है क्या? अभी भोजन नहीं मिलेगा तो क्या हो जाएगा? मर जाएगा। वही उसका सोच उसका सोच था। इसका मतलब तत्काल जीवित रहने के लिए, तत्काल जीवित रहने के लिए वो क्या कर लिया? उसका सबसे बड़ा अनुग्रह को क्या कर दिया उसने? छोड़ दिया। एक टाइम भोजन ना खाने से कोई मरेगा क्या? हम चालीस दिन नहीं खा रहा तो नहीं मर रहे।
है? चालीस दिन नहीं खा रहा है तो चालीस दिन उपवास करने के बाद मर रहे क्या? कोई मरा है क्या? हमारा भिलाई में जो पास रहा है वो चालीस दिन के उपवास में है, इसलिए वो नहीं आ पाया। चालीस दिन के उपवास में पिछले तो मैं वहां था। मरा है क्या? नहीं मरा। तो ये चालीस दिन उपवास नहीं था, यह कितने दिन? एक ही समय का भोजन के लिए उसने पहला उठे पद को बेच दिया। वो यदि मान लीजिए ऐसा वो काम नहीं करता, जहां बाइबल में याकूब का नाम आया उन हर जगह पर एसाव का नाम आता नहीं। मेरी बात को समझ रहे क्या? उसने वो बेच दिया जिसके कारण वहां किसका नाम आया? याकूब। इसलिए याकूब के वंश परंपरा आया। उसने परमेश्वर की ओर से दिए गए पहला उठा पद उसको खुद खुद वो नहीं लिया था, परमेश्वर के अनुग्रह से पहला बेटा होकर जन्म लिया। ये परमेश्वर के अनुग्रह से उसको दिया गया था। उस अनुग्रह को एक समय की भोजन के लिए क्या कर दिया? बेच दिया। उसके एक समय का भोजन अपने पहला उठे पद से भी महत्वपूर्ण समझा। कई बार हम भी एक समय का कुछ क्षण का जो सुख है या कुछ भी हो उसको प्राप्त करने के लिए परमेश्वर की ओर से मिली हुई अनुग्रह को खो देता है। Praise the Lord. कई बार हमारी कई समझौता, वचन से बातें संबंधित बातों के लिए कई बार समझौता करना भी याद रखना, परमेश्वर की ओर से दी जाने वाली हर एक कई अनुग्रह से हमें वंचित करेगा। वचन से संबंधित बातों में कभी क्या नहीं करना चाहिए, समझौता, किसी से समझौता नहीं करना चाहिए। समझौता करने से प्रॉब्लम यही होता है। हमारे लिए परमेश्वर की ओर से मिली हुई अनुग्रह से हम क्या हो जाएगा, वंचित हो जाएगा। ये एसाव यदि वो अपना पहला उठा पद नहीं बेचता, अब्राहम इसहाक अब्राहम इसहाक और एसाव आता। आज भी इसराइली अब्राहम इसहाक और याकूब का नाम ले रहे हैं, उसी जगह पर अब्राहम इसहाक और एसाव का नाम आता। जब अभी हम प्रार्थना करते हैं तो अब्राहम इसहाक और याकूब का परमेश्वर कहते हैं, उस जगह पर अब्राहम इसहाक और एसाव का परमेश्वर आता। एक प्रकार से सारे मानव जाति इजरायली और प्रभु यीशु पर विश्वास किए हुए हर व्यक्ति उसका नाम जिंदगी भर लेता।
नहीं है? हर यहूदी जिंदगी भर किसका नाम लेता है? अब्राहम, इसहाक और याकूब का। उस जगह पर किसका नाम आना था? एसाव का। लेकिन उसने एक समय का भोजन को चाह कर अपना पहला उठा पद को क्या कर दिया? बेच दिया। उसके लिए इसके बारे में वहां का वो कौन था? अधर्मी था लिखा है। अर्थ क्या है मालूम? अर्थ इतना है, या इब्रानी के पत्र में जो कुछ कहे जा रहे हैं वो हमारी अनंत काल के बारे में है कि नहीं? हमारे लिए आनंद विश्राम। उसके आगे बोला अब्राहम ये सब आने वाले उस नगर को देखा है कि नहीं? इन सबका नजर कहां पर कहां पर था? कहां था? उनके लिए रखी रखी गई स्वर्गीय अनुग्रह पर था, लेकिन एसाव का पृथ्वी पर था। यही था उसका धर्मी बनने के कारण। उसका नजर केवल पृथ्वी की आशीषों पर था। उसका काम क्या था? शिकारी था वो, एक प्रकार से जंगल में ज्यादा रहता था वो। कौन? ये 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 पृथ्वी से उसका लगाव क्या था? ज्यादा था। काम खेत में भी काम करता था नहीं, पृथ्वी से उसका ज्यादा लगाव था। अब्राहम और इसहाक इन दोनों को परमेश्वर ने जो बोला उसके आधार पर हमने देखा वे परदेश में स्वदेश है उनका। एक प्रकार से वायदा किया गया देश कौन सा था? कनान देश। वहां रहा कैसे? परदेश में परदेशी जैसा, स्वदेश होने के बावजूद। समझ रहे हैं कौन? अब्राहम, इसहाक और याकूब, तीनों तंबुओं में रहा। उनके साथ रहने के बावजूद एसाव उस आने वाली युग के बारे में सोचा नहीं। यही था परेशानी उनका। यदि अब्राहम और इसहाक और याकूब के साथ उस घर में रहा हुआ व्यक्ति है तो इनका भी नजर स्वर्गीय देश पर होना चाहिए था, लेकिन इसका नजर कहां पर था? पृथ्वी पर, पृथ्वी की बातों पर। यही उनके लिए परेशानी का कारण ठहरा। यह पृथ्वी पर जीवित रहते वक्त हम इस बात को सुनिश्चित करें, हमारा नजर, हमारा लक्ष्य स्वर्ग हो जाए। Praise the Lord. नहीं तो एसाव के समान क्या हो जाएगा? अधर्मी हो जाएगा। ऐसा ना हो, इसलिए ध्यान से देखते रहो। जिसने एक बार के
वो कह रहा था जैसे कि आपने बोला कि लिखा है कि अब्राहम, इसहाक और याकूब के स्थान में एसाव का नाम लिखा रहता, लेकिन एसाव तो जन्म लेने से पहले ही परमेश्वर ने उसे अप्रसन्न अप्रिय जाना था।
हाँ, ये, ये एक सवाल सही है। अब्राहम, इसहाक और याकूब, और याकूब को परमेश्वर क्यों चुन लिया? और याकूब के चुनाव के बारे में कह रहे हैं, वो जन्म होकर भले या बुरे करने से पहले परमेश्वर किसको चुन लिया? याकूब को चुन लिया। और एसाव को क्या कर दिया? अप्रिय। क्यों? क्यों? ये बात याद रखना, परमेश्वर सर्व ज्ञानी है। परमेश्वर एसाव और याकूब जन्म लेने से पहले एसाव क्या करेगा ये जानता था। मेरी बात को समझ रहे? समझ रहे? जिसके कारण परमेश्वर उसको क्या कर दिया? अप्रिय जाना। मेरी बात को समझ रहे? परमेश्वर सर्वज्ञानी होने के कारण परमेश्वर को मालूम था ये एसाव नियम के अनुसार चलने वाला ना रहेगा, तो उसको काहे के लिए चुनना है? परमेश्वर किसी को नरक भेजता है क्या? भेजता है क्या? नहीं भेजता। लेकिन अधिक अनेक लोग कहां पहुंचता है? नरक पहुंचता है। कैसे पहुंचता है? परमेश्वर के वचन में पूर्व निर्णय है ना, पहले से चुन लिए गए बाद यह शब्द पाया जाता नहीं है क्या? हेलो, नहीं है? जिसको चुन लिया उसको अलग किया। तो परमेश्वर स्वर्ग जाने के लिए जितने लोग चाहिए उनको पहले से क्या कर रखा है? अलग कर करके वे कहां जाएगा? स्वर्ग जाए। ये ये आ, ब्रदरन और बाप्टिस्ट लोगों का कहना यही है, आप कितना भी कुछ भी करो, कुछ भी सुनाओ, जिसको स्वर्ग पहुंचाना है प्रभु क्या करेगा? पहुंचाएगा। आप सुनाए ना सुनाए उसे कोई मतलब नहीं है प्रभु, क्योंकि पहले से परमेश्वर जितने लोग वहां जाना चाहिए उन लोगों को क्या कर कर रखा है? चुन कर रखा है। ऐसा है तो ऐसा है तो परमेश्वर अन्याय रहेगा नहीं है क्या? नहीं है। यदि परमेश्वर सारे मनुष्यों में से कुछ लोगों को चुन लिया, ठीक है, तू स्वर्ग जाना, तू नरक जाना। यदि पूर्व निर्णय का अर्थ वही है तो वह गलत ठहरेगा। लेकिन परमेश्वर जो पहले से चुन लिया उसका अर्थ क्या है? अर्थ वो नहीं है। रोमी के पत्र जब पढ़ाया था विस्तृत रूप में इस पर चर्चा की थी, उसका अर्थ वो नहीं है। परमेश्वर सर्वज्ञानी होने के कारण उनको मालूम है मनुष्य जाति में कौन कौन स्वर्ग जाएगा, कौन कौन नरक जाएगा। मतलब कौन कौन मसीह पर विश्वास करेंगे, कौन कौन मसीह पर विश्वास नहीं करेगा, यह परमेश्वर कब से जानता है?
अनादिकाल से जानता है। उस आधार पर कह रहे हैं परमेश्वर जिनको वहां पहुंचाना है उसको क्या कर दिया है? चुन लिया। मेरी बात को समझ रहे हैं? यदि परमेश्वर सारे मनुष्यों में से कुछ लोगों को चुनकर स्वर्ग जाने के लिए, बाकी लोगों को नरक भेजने के लिए रखा है, तो परमेश्वर अन्यायी रहेगा। तो फिर चुनाव के बारे जो बारे में जो कार्य, उसका अर्थ यही है, सर्वज्ञानी परमेश्वर जो सब कुछ अनादिकाल से जानता है, उनको मालूम है कि मनुष्य जाति में कौन यीशु पर विश्वास करके कहां जाएगा? स्वर्ग जाएगा, कौन नरक जाएगा। एसाव और याकूब से संबंधित बातों में भी यही बात है। सर्वज्ञानी परमेश्वर एसाव के बारे में जानता था कि वो आगे जाकर कौन रहेगा, अधर्मी रहेगा, जिसके कारण किसको चुन लिया है? याकूब को। तो परमे अन्यथा परमेश्वर कौन ठहर जाएगा? अन्यायी ठहर जाएगा। या
मैं पूछ रहा था, सियोन प्रार्थना भवन वाले क्या शिक्षा सही है?
क्या है उनका शिक्षा?
मतलब आर सी चर्च, जी एल चर्च जैसे है इस तरह तरह है।
क्या बोले?
जी एल चर्च वाले जो जिनका जो चाल है ना, वैसे उसी प्रकार का उनका।
नहीं, जी एल चर्च वालों का विचार क्या है? वे लोग वचन की विरोध की बात है ऐसा कुछ नहीं कह रहे। उसमें हमसे और फर्क यह है, बपतिस्मा, बपतिस्मा उसमें कौन सा होता है?
वाला।
छिड़काव बपतिस्मा होती है। बाकी रिचुअल्स जो हैं वो उसमें भी कई बातें पाए जाते हैं जो वचन के आधार पर नहीं है। बाकी उसमें कोई गलत शिक्षा, ऐसा कोई गलत शिक्षा यह है, कौन सा कौन सा ये जो बपतिस्मा से संबंधित बात है, जो माता परमेश्वर वाले हैं और कई परमेश्वर वाले, उनके समान गलत शिक्षा उसमें नहीं है, बल्कि मूल रूप में उन दोनों में प्रोटेस्टेंट वाल प्रोटेस्टेंट में पेंतिकुस्त और अन्य कलीसियाओं में फर्क मूल रूप से यही है। मूल रूप से उनका बपतिस्मा से संबंधित बात, दूसरा पवित्र आत्मा की अभिषेक से संबंधित बात। वे अन्य भाषा चिन्ह के साथ परमेश्वर की आत्मा की आराधना करने की बात पर यकीन नहीं करते। और मुख्य रूप में यह भी है कि पानी में डूब कर जो बपतिस्मा लेने का, उस पर भी नहीं। वे लोग क्या चाहते, क्या क्या सिखा रहे हैं? छिड़काव बपतिस्मा। बाकी वचन बाकी सब उनका उनका गलत नहीं है, गलत शिक्षा वे नहीं देते। यही यही बातों में बस वो हमसे अलग है। बाकी वो उनको भी प्रोटेस्टेंट ही कहते हैं, जेल हो या नहीं हो सबको प्रोटेस्टेंट ही कहते हैं। लेकिन फर्क इसमें है, वचन के विरोध में पाए जाने वाली कुछ शिक्षाएं उसमें पाए जाते हैं, जिसमें एक बपतिस्मा है, दूसरा पवित्र आत्मा से संबंधित बात है।
लेकिन उसमें ये गलत शिक्षा जैसा माता परमेश्वर में पाए जाते हैं या सेवंथ डे सेवंथ डे एडवेंटिस्ट वालों में पाए जाते हैं या आ, और भी कई है ऐसा ग्रुप है ना, जो उसमें पाए जाने वाली शिक्षा के समान गलत शिक्षा उसमें नहीं पाए जाते। या
तो सर क्या ये पेंतिकोस्त चर्च तो नहीं है?
हुँ?
ये सियोन चर्च जो है, सियोन प्रार्थना भवन
मेरे को समझ में नहीं आया सियोन चर्च कौन सा है, कौन सा ग्रुप है, मेरे को नहीं मालूम। ये वहाँ है आप लोगों के वहाँ?
कुछ कुछ तो है, कोई भी है इसके। सियोन प्रार्थना भवन करके।
नहीं नहीं, वो कौन कौन सा ग्रुप है, पेंतिकोस्त ग्रुप है या और कुछ है?
नहीं, मैं वही जानना चाह रहा था, पेंतिकोस्त है कि नहीं है, मुझे भी नहीं मालूम, इसलिए पूछ रहा था।
ये पवित्र आत्मा को जैसा भी उनका अभी पवित्र आत्मा का अभिषेक या उनका भरपूरी, ये सब पर विश्वास नहीं करते।
अच्छा, अन्य भाषा पर विश्वास नहीं करते होंगे।
हाँ हाँ,
या या वो भक्त सिंह वाले है क्या?
शायद वही है, शायद वही।
भक्त सिंह, हाँ भक्त सिंह वाले है तो वही है। भक्त सिंह और पार्षद साहब से raipur में उसके बारे में वाद विवाद हुआ था इस विषय पर। इस raipur में ही भक्त सिंह और पार्षद पी एस सामुएल के साथ वाद हुआ था, वाद विवाद हुआ था। पास्टर साहब का कहना है यद्यपि उस वक्त उसने पवित्र आत्मा के सामर्थ्य पर अन्य भाषा पर विश्वास नहीं करते थे, लेकिन मरने से पहले वह पवित्र आत्मा की अन्य भाषा, अन्य पवित्र आत्मा का अभिषेक अन्य भाषा के चिन्ह के साथ हो रहा है, इस बात पर यकीन किया था, विश्वास किया था करके ये पास्टर साहब उसे कहा है। शायद पुस्तक में शायद लिखे भी होंगे, उनका जिक्र है, लेकिन वो पवित्र आत्मा की आ, उसको मान रहे हैं, पुस्तक में जिक्र है उनके साथ जो बातचीत का है, भक्त सिंह के साथ जो मुलाकात raipur में हुई थी उसके बारे में जिक्र जरूर है, लेकिन आगे जाकर वो पवित्र आत्मा के अभिषेक अन्य भाषा के साथ हो रही है इस बात पर यकीन करते थे, ऐसा ऐसा पास्टर साहब ने कहा। वो किताब में लिखा है, मुझे नहीं मालूम। सियोन का ग्रुप है तो ये एक प्रकार से ब्रदरन ग्रुप जैसा ही है, ब्रदरन बैप्टिस्ट वालों के समान है आ, एक ग्रुप है, लेकिन यही है पवित्र आत्मा के अभिषेक अन्य भाषा के साथ जो आराधना उस पर क्या नहीं करते, विश्वास नहीं करते।
जी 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 वैसे।
या ऐसा ना हो कि कोई जन व्यभिचारी या एसाव के समान अधर्मी हो, जिसने एक बार के भोजन के लिए अपने पहला उठे होने का पद बेच डाला। तुम जानते हो कि बाद में जब उसने आशीष पानी चाही तो अयोग्य गिना गया और आंसू बहा बहा कर खोजने पर भी मन फिराव का अवसर ना मिला। बाद में उसने रोया। कब रोया? याकूब उसको क्या दिया? धोखा दिया। बाप को धोखा देकर क्या कर लिया? पूरी आशीष ले, <clears throat> ले लिया। तो आखिर में ये आकर आकर आशीष लेने के लिए आया, पूरा पका कर लाया, नहीं है, नहीं है। याकूब इतना चतुर आदमी, उसको चतुराई करने के लिए सहायता किसने किया था? उसकी मां ने। एक प्रकार से उसका ब्लूप्रिंट वो बनाई थी, कौन? स्क्रिप्ट वो लिखी थी, नाटक ये किया है, बस इतना था, है कि नहीं? तो पहले डरा भी था। कौन? याकूब डरा भी था, पता चल गया तो क्या होगा, हाँ आशीष के बदले में क्या मिलेगा, शराब मिलेगा। माँ बोले चिंता मत करो, मैं कर दूंगी कि बात सारा काम। कपड़ा पहना दिया, आखिर में जहां कहीं भी बाल नहीं है, बाल में फर्क वो दोनों में बाल का था, क्या फिट कर दिया है, गले हाथ में सब क्या कर फिट कर दिया, हाँ खाल को क्या कर दिया, फिट करके सब तैयार करके भेज दिया। वहां पहुंचा तो उसको थोड़ा डाउट लगा। किसको? इसहाक को तो डाउट लगा, क्योंकि दिखता कुछ नहीं है, तो बच्चे आने से उसको टटोल कर देखते या तो आवाज से पहचानता, आवाज से उसको क्या लगा, थोड़ा डाउट लगा। आखिर में पास में बुलाया तो क्या पूरा पूरा क्या है, बाल है। तब एक पता चला कि इतना जल्दी जानवर मिल गया है क्या, नहीं है इतना जल्दी, क्योंकि कहाँ गया वो, जंगल में गया, शिकार करके उसको पका कर क्या करना पड़ेगा, लाना है। तो ये घर का जंगल से लाया था ये, नहीं है क्या? वहां से पकड़ कर लाकर क्या कर दिया था, तुरंत बना कर दिया। ये याकूब को मालूम था क्या ये ऐसा सवाल पूछेगा करके? नहीं मालूम, नहीं मालूम। तो भी पूछा तो तुरंत उत्तर आया। क्या बोला? तेरा परमेश्वर ने मेरे सामने लाकर खड़ा कर दिया। बाप रे। लेकिन आगे एक शिकार करके उसको पकड़ कर बनाकर लाने में टाइम लगेगा, या ऐसा वही काम किया। जब लाया तो यह आशीष पूरा ले जा चुका है। पिता से पूछा मेरे लिए कुछ नहीं रखा, नहीं रखा बोला, नहीं रखा बोला। तो उसने क्या किया, रोया कि मुझे कुछ तो आशीष दे। बोला एक भी आशीष नहीं, तेरे लिए श्राप ही श्राप है। श्राप की बात है, उनसे कह दिया। कह रहा है बाद में वो क्या करना चाहा, आशीष पाना चाहा, रोया भी, लेकिन नहीं मिला। क्यों? पहला उठा पद क्या कर दीजिए, इसलिए हुआ ये, इसलिए हुआ था। पहला उठा पद बेच दिया, अधर्मी हुआ। बाद में उसने क्या किया, रोया। रोया कब है? पहला उठा पद बेचने का उस दिन रोया नहीं। रोया कब है? आशीष जब चले गया तब। वो आशीष क्यों चले गया? क्योंकि इसने अपना पहला उठा पद क्यों कर दिया, क्या कर दिया था, बेच दिया था।
तो वो वापस पाने के लिए रोया तो भी नहीं मिला, और मन फिराव के लिए क्या नहीं मिला, अवसर ना मिला। और यहाँ विद्वानों के बीच में कुछ मतभेद है कि ये मन फिराव किसके बारे में लिखा है, याकूब के बारे में लिखा है या एसाव के बारे में। उनका कहना तर्क यह है, वहां लिखी गई शब्दों के आधार पर उनका तर्क यह है कि उसने याकूब से यह बातों की चर्चा किया था कि तेरे आशीष क्या कर दो, मुझे दो, ताकि मन याकूब के मन में परिवर्तन आकर इन इनको क्या मिले, आशीष मिले। लेकिन याकूब का कोई परिवर्तन नहीं आया। लेकिन वो एक तर्क है। लेकिन इसमें लिखी गई बातों में सीधा जब पढ़ेगा तो मन फिराव किसका ही था, एसाव का। उसको मन फिराव के लिए अवसर मिला ही नहीं, क्योंकि परमेश्वर की ओर से मिली हुई सबसे बड़ी अनुग्रह पहला उठा पद को उसने एक समय के भोजन के लिए क्या कर दिया है, बेच दिया है। आ, ऐसा ना हो कि कोई व्यभिचारी या एसाव के समान अधर्मी हो जिसने एक बार के भोजन के लिए अपने पहले उठ या यहाँ इस बात को इसलिए करे, एक प्रकार से चेतावनी दे रहे हैं, चेतावनी। इब्रानियों के पत्र में कई बार यह चेतावनी मिल चुका है, नहीं है? छठवां अध्याय का चार पद से क्या बोला, एक बार ज्योति पाया हुआ व्यक्ति परमेश्वर की आत्मा का वरदान को पाया, आने वाली युग की सामर्थ को पाया और वचन की सामर्थ को पाया, यदि वो भटक जाए
मन फिराओ, नया बनाना नहीं।
तो फिर मन फिराव के लिए बनाना अनहोना है। और दसवां पद में भी हमने, दसवां अध्याय में भी हमने देखा कि उसका उसका छब्बीस पद, दस का छब्बीस से, क्योंकि सच्चाई की पहचान प्राप्त करने के बाद यदि जानबूझकर पाप करते रहे तो पापों के लिए फिर कोई बलिदान बाकी नहीं है। आगे कार्य वो कौन है, वो मसीह को फिर से क्या करने वाला है, क्रूस पर चढ़ाने वाले और पैरों से रोंदने वाले, पवित्र आत्मा का अपमान करने वाले, ये सारी बातें लिखा है। यहां भी वही बात फिर से लिख रहा है। ध्यान से देखो, ऐसा कोई ना हो एसाव के समान अधर्मी बने, जो एक समय के भोजन के लिए पहले उठे पद और पद को क्या कर दिया, बेच दिया, और बाद में आंसू बहाकर रोने के बाद भी मन फिराव के लिए अवसर नहीं मिला। या अठारह पद से पढ़ें,
तुम तो उस पहाड़ के
इब्रानी इब्रानियों बारह का अठारह। हम्म
तुम तो उस पहाड़ के पास जो छुआ जा सकता था और आग से प्रज्वलित था, काली घटा और अंधेरा और आंधी के पास और तुरही की ध्वनि और बोलने वाले के ऐसे शब्द के पास नहीं आए जिसके सुनने वालों ने विनती की कि अब हमसे और बातें न की जाए, क्योंकि वे उस आज्ञा को न सह सके। यदि कोई पशु भी पहाड़ को छुए तो उस पर पथराव किया जाए। और वह दर्शन ऐसा डरावना था कि मूसा ने कहा, मैं बहुत डरता और कांपता हूँ। पर तुम सिय्योन के पहाड़ के पास और जीवते परमेश्वर के नगर स्वर्गीय यरूशलेम के पास और लाखों स्वर्गदूतों और उन पहलौठों की साधारण सभा और कलीसिया जिनके नाम स्वर्ग में लिखे हुए हैं और सबके न्यायी परमेश्वर के पास और सिद्ध किए हुए धर्मियों की आत्माओं और नई वाचा के मध्यस्थ यीशु और छिड़काव के उस लहू के पास आए हो जो हाबिल के लहू से उत्तम बातें कहता है।
या अठारहवां पद से लेकर चौबीस पद तक दो पहाड़ों का वर्णन है, दो पहाड़ों का वर्णन। अठारह पद से लेकर चौबीस पद तक दो पहाड़। एक पहाड़ सीनै पहाड़, दूसरा कौन सा? सिय्योन पहाड़। और पहले पहाड़ जो सीनै पहाड़ है उसके बारे में कह रहे हैं हम उसके पास नहीं आया। मतलब एक पहाड़ ऐसा जिसके पास हम नहीं आया और एक पहाड़ ऐसा जिसके पास हम आए हैं। हेलो, अठारह पद से लेकर चौबीस पद तक जो बातें लिखा उसमें दो पहाड़ों का वर्णन है। एक पहाड़ ऐसा जिसके पास हम नहीं आया, दूसरा पहाड़ जिसके पास हम आए हैं। जिस पहाड़ के पास हम नहीं आया वो कौन सा है? सीनै पहाड़। और जिसके पास हम आए हैं वो कौन सा है? सिय्योन पहाड़। अब यदि हम सीनै पहाड़ के पास नहीं आया तो भी और कोई आया था। कौन आया था? कौन? इजराइली। इजराइल हो जो उस पहाड़ के पास आया तो क्या हुआ उसके बारे में लिखा है। गिनती की पुस्तक उन्नीस अध्याय से लेकर इसका वर्णन है। गिनती की पुस्तक उन्नीस अध्याय से लेकर इसका वर्णन क्या है? जब इस्राएली लोग मिस्र देश से निकलकर कनान देश जाने के लिए आए और वे सीनै पहाड़ के पास आया, पहाड़ पर यात्रा करके पचासवां दिन के आसपास, तब परमेश्वर मूसा को बोला, मैं अपने आप को इनके सामने प्रकट करने वाला हूं, इसलिए उन लोगों को बोल देना तीन दिन तक अपने आप को क्या रखें? शुद्ध रखें। और तीसरा दिन मैं क्या हो जाऊंगा? उतराऊंगा। कहां पर? हेलो, नींद तो नहीं आ रहा है? बोलिए प्रभु यीशु मसीह की, जोर से बोलिए प्रभु यीशु मसीह की, ताली बजाकर बोलिए प्रभु यीशु मसीह की।
इजरायली लोग, यह होरेब पर्वत और सीनै पहाड़ दोनों एक है। होरेब पर्वत और सीनै पहाड़ दोनों एक है। और परमेश्वर मूसा को बोला, मैं उतर आने वाला हूं, इजरायलियों को बोल देना अपने आप को शुद्ध कर देना, कोई भी व्यक्ति यह पहाड़ के पास नहीं आना, ना मनुष्य ना जानवर। आए तो क्या कर लेना, उसको पथराव करके क्या कर देना, मार डालना। इतना सुनते ही वे क्या हो गया, इतना सुनते ही वे क्या हो गया, डर गया। और मूसा को परमेश्वर यही क्यों दिखाई दिया? आ, उसका भी एक कारण है। जब मूसा को परमेश्वर ने होरेब पर्वत पर अपना ससुर का भेड़ बकरे को चराकर रह रहा था, उस वक्त परमेश्वर उतर आया, किसमें? झाड़ी में। झाड़ी क्या होने लगा? जलने लगा। झाड़ी क्या क्यों जल रहा है, जाकर पास जाकर देखने के लिए जा रहा था तो देखा झाड़ी तो जल रही लेकिन कोई नुकसान नहीं हो रहा है। तो एक आवाज आया, तो अपना जूती को फेंक, क्योंकि यह पवित्र स्थान में परमेश्वर यहोवा हूं। बातें क्या प्रभु ने बोला, इस्राएलियों को छुड़ाओ। ये क्या बोला? ये मुझसे नहीं होगा। क्यों बोला? चालीस साल प्रभु पहले प्रभु एक बार बोला था जाकर छुड़ाओ, ये गया था, हम्म गया था क्या? अपने दम पर भरोसा करके गया था, शुरू भी किया था, नहीं समझा? वो छुड़ाने का काम शुरू भी किया था। कैसे? एक थप्पड़ में एक व्यक्ति को मारकर, बाद में पता चला भागना पड़ेगा, भाग गए वहां से। उसको पता चला यह काम मेरे से नहीं होगा। प्रभु को भी मालूम है, प्रभु उसको चालीस साल पहले क्यों भेजा। यद्यपि निर्गमन के पुस्तक में प्रभु उनको भेजा करके नहीं पाए जा रहे, लेकिन इब्रान प्रेरितों के काम के पुस्तक में स्तिफनुस के प्रचार में यह पाए जा रहे। तो प्रभु क्यों भेजा? प्रभु को मालूम है यह गुस्सालू आदमी को यह काम सौंप देगा तो कनान देश में पहुंचते पहुंचते एक भी नहीं बचेगा। इसका एक थप्पड़ का काफी है, एक क्या हो जाएगा? नहीं समझा? इसका एक थप्पड़ काफी है, एक लुढ़क जाएगा। ये इजराइल लोग कौन सा स्वभाव का है? हमेशा कुड़कुड़ाने का स्वभाव का। तो कुड़कुड़ाने वाले इजरायली, गुस्सा वाला मूसा, पक्का हो जाएगा काम। कनान देश में पहुंचते पहुंचते एक भी नहीं बचेगा। तो इसने प्रभु ने सोचा इसको थोड़ा सिखाता हूं। क्या सिखाता हूं? नम्रता। चालीस साल ससुर का भेड़ बकरे को चरा चरा कर क्या हो गया? नम्र हो गया। प्रभु के गुस्से को भी एक बार क्या किया था? ठंडा कर दिया था, नहीं है तो अस्सी साल का हो गया। अब प्रभु ने बोला निकलो इस्राएलियों को छुड़ाओ। ये बोला मेरे से नहीं होगा, क्योंकि चालीस साल पहले की बात उसको याद है। बहुत बहाना बहाना बनाया, मूल रूप से चार पांच बहाना उसने बनाया। प्रभु ने बोला कोई बहाना नहीं चलेगा, तू ही छुड़ाएगा।
तू ही छुड़ाएगा। आखिर में प्रभु ने बोला ठीक है, तू छुड़ाएगा, उसके लिए मैं उसको चिन्ह देता हूं। चिन्ह क्या है? तू उन इसराइल उन इसराइलियों को लेकर इसी पहाड़ पर आकर मेरी आराधना करे। इसलिए जब वहां आया तो परमेश्वर मूसा को बोला मैं उतर आने वाला हूं, सब इसराइलियों को बोला अपने आप को क्या रखें, पवित्र रखें, शुद्ध रखें। तो प्रभु उतर आया तो पहले से बोल दिया ये पहाड़ के पास कोई नहीं आना। आ गया तो पत्थरवा करके मार ला। इतना सुनते डर डर गया। मान लीजिए किसी का बच्चा अनजाने में चले गया तो क्या करना पड़ेगा? तो ऑलरेडी डरा हुआ है। आखिरी में तीसरा दिन परमेश्वर क्या आया, उतर आया। तो क्या होने लगा? पूरा काला बादल छा गया और पहाड़ पूरा क्या होने लगा, हिलने लगा, कांपने लगा और पूरा पहाड़ जलने लगा। और उसके बाद प्रभु जो बोलने लगा, इज़राइल और डर गया। मूसा का बोला, हे मूसा ये हमसे बात मत करना, तू जाकर बात करके आकर हमको बोल। वे लोग क्या हो गया, डर गया। सियो सीनै पहाड़ पर परमेश्वर की उपस्थिति जब हुई, वह इज़राइलियों के लिए डरावना था। और यहां लिखा मूसा भी बोला मैं बहुत डरता हूं और कांपता हूं। यद्यपि निर्गमन की पुस्तक में वो नहीं लिखा, वो नहीं लिखा मूसा डरा है करके, लेकिन लिखा है मूसा भी क्या हो गया, डरने लगा और क्या होने लगा। इसका मतलब जिस परमेश्वर की उपस्थिति अब तक वो जानते आया, जिस परमेश्वर मूसा से बात करते आया, वो परमेश्वर अपना तेज में जो उतरा, जब उतर आया, मूसा भी क्या होने लगा, डरने लगा। वे वे लोग इजरायली लोग बोला ये परमेश्वर जो होरेब पर्वत सीनै पहाड़ पर उतर आया था, ये हमसे बात मत करना। कह रहा है हम उस पहाड़ के पास नहीं आया। कौन सा पहाड़ है? सीनै पहाड़, जहां जब परमेश्वर उतर आया, वो बात इजरायलियों के लिए क्या हो गया था, डरावने का। उसके बाद बोल रहे हैं हम दूसरे एक पहाड़ के पास आया है। हम कहाँ आया? दूसरे एक पहाड़। कौन सा पहाड़ है? सियोन पहाड़। और सियोन पहाड़ की विशेषता आगे कह रहा है बाईस पद से, और एक बार पढ़ो बाईस पद से, सियोन पहाड़ जिसके पास हम आए हैं उसकी विशेषता है।
पर तुम सिय्योन के पहाड़ के पास और जीवते परमेश्वर के नगर स्वर्गीय यरूशलेम के पास और लाखों स्वर्गदूतों और उन पहलौठों की साधारण सभा और कलीसिया जिनके नाम स्वर्ग में लिखे हुए हैं और सबके न्यायी परमेश्वर के पास।
हाँ बस कहाँ आया? पर तुम सियोन के पहाड़ के पास। कहाँ आया? वे लोग किसके पास आया? इजराइल लोग किसके पास आया? सीनै पहाड़। हम कहाँ आया? सियोन पहाड़। आप सियोन पहाड़ की विशेषता, और जीवित परमेश्वर के नगर। ये कह रहा है ये पहाड़ कहाँ है, ये बोल रहा है ये पहाड़ कहाँ है, कहाँ है? जीवित परमेश्वर के नगर। हमारा परमेश्वर की विशेषता वो जीवित परमेश्वर है, एकमात्र जीवित परमेश्वर है, वो वो परमेश्वर है जिसकी आराधना हम करता है। Praise the Lord. कह रहे है यह पहाड़ कहाँ है, वो बोल रहा है कहाँ है? जीवित परमेश्वर के नगर। आगे कह रहे हैं स्वर्गीय यरूशलेम। इसका मतलब यह पहाड़ कहाँ है, बोला कहाँ है? जीवित परमेश्वर के नगर में जो एक यरूशलेम है। कौन सा यरूशलेम? स्वर्गीय यरूशलेम। इसका मतलब पृथ्वी पर भी एक सिय्योन पहाड़ है। हेलो, पृथ्वी पर भी क्या है? एक सिय्योन पहाड़ है, वो पहाड़ नहीं है ये। पृथ्वी पर जैसा सीनै पहाड़ वैसा सिय्योन पहाड़ भी है। यरूशलेम में वो पहाड़ है, लेकिन वो पहाड़ के पास हम नहीं आया। हम कौन सा पहाड़ है? स्वर्ग में जो सिय्योन पहाड़ है उसके पास आया है। और वो पहाड़ कहाँ है बोला? वो जीवित परमेश्वर का नगर में यरूशलेम। कौन सा यरूशलेम? स्वर्गीय। वहां है कौन सा? कौन सा? यह सिय्योन पहाड़। ये प्रकार से छत्तीसगढ़ में raipur, raipur में church of god. नहीं समझा, नहीं समझा। जीवित परमेश्वर का नगर छत्तीसगढ़ मान लो, और स्वर्गीय यरूशलेम raipur. कहाँ है वहां? उसके वहां क्या है? वहां क्या है? सिय्योन पहाड़। Church of god, समझ रहे? तो सिय्योन पहाड़ कहाँ है वो बोला, कहाँ है वो? जीवित है परमेश्वर का नगर और स्वर्गीय यरूशलेम, वहां है यह पहाड़। और आगे कह रहे वो पहाड़ में कौन कौन है? कौन कौन है पहाड़ में?
लाखों स्वर्गदूत
लाखों स्वर्गदूत। अब पहाड़ में कौन कौन रह रहे हैं इसके बारे में, लाखों स्वर्गदूत है। और
और उन पहलौठों की साधारण सभा और कलीसिया जिनके नाम स्वर्ग में लिखे हुए हैं।
ये उन पहलौठों की साधारण सभा अर्थ और कलीसिया जिसका नाम, यह कौन है?
और कलीसिया स्वर्ग में लिखे हुए,
यह कौन है? यह है पुराने करार के भक्त लोग। नहीं समझा? यहां कई लोग यह कहता वहां कलीसिया शब्द जो आया जिसके कारण वो नया नए कलीसिया, नए नियम की कलीसिया का बना नहीं, नहीं, क्योंकि पुराने नियम में इस्राएलियों को भी क्या कहा है? कलीसिया का है, परमेश्वर की कलीसिया कहा है, जिसके कारण वे लोग है वे पुराने करार के भक्त लोगों का नाम जो जीवन का पुस्तक में लिखा ना, वहां क्या है वो?
जिनके नाम स्वर्ग में लिखे हुए हैं।
जिनके नाम कहाँ लिखा है? स्वर्ग में। स्वर्ग में कहाँ लिखा है?
जीवन का पुस्तक। पुराने करार में मूसा का नाम जीवन का पुस्तक में था? नहीं है। दाऊद बोला मेरा नाम नहीं मिटा, इसका मतलब उनका नाम भी जीवन का पुस्तक। इसका मतलब पुराने करार में भक्त लोगों का नाम किसमें था? जीवन का। तो वहां कहा गया पहला उठों की साधारण सभा कलीसिया जिनका नाम स्वर्ग में लिखे है वो कौन है? पुराने करार के भक्त लोगों की आत्माएं। ये लोग कहाँ था? नहीं था। अब्राहम के गोद में था, नहीं है क्या? लेकिन अभी ये लोग कहां पर है? कहां पर है? सिय्योन पहाड़। सिय्योन पहाड़ कहां पर है? ये कब पहुंचा वहां? ट्रांसफर कब हुआ इनका? हाँ, जब यीशु मरे हुओं में से जी उठकर आया तब मरियम वहां खड़ी थी। यीशु मसीह अपने आप को प्रकट करना नहीं चाहा, जिसके कारण माली के रूप में खड़ा था वो। माली समझकर उनसे पूछा, हे महाराज बता तू उसको कहाँ रखा, मैं उसको ले जाऊंगी। एक लड़की कह रही है, स्त्री कह रही है, साढ़े तैंतीस साल के एक जवान का लाश में ले जाऊंगी। तो यीशु ने उसकी प्रेम को समझ ली, जिसके कारण उस वक्त यीशु अपने आप को प्रकट करना ना चाहा तो भी क्या कर लिया, प्रकट कर लिया। बोल दिया हे मरियम, नाम सुनते ही समझ गया ये माली नहीं है, मेरा मालिक है। हे गुरु कहकर उसका पैर को क्या कर लिया, पकड़ लिया। पैर को पकड़ लिया क्या? हाँ, पैर को ही पकड़ लिया। कैसा मालूम? वहां लिखा है उसको छुआ यीशु मसीह से। यीशु मसीह उसको कह रहा तू मुझे मत छू क्योंकि मैं अब तक का पिता के पास नहीं गया। मूल भाषा में मत छू ऐसा नहीं, तू मुझे मत पकड़ कर रख। इसका मतलब जब इसको पकड़ता चला मरियम को, यीशु है, उसने क्या कर लिया, पकड़ लिया उसको। क्यों? उसको उसका बाप दादा का मालूम है, किसका? याकूब का। याकूब एक बार परमेश्वर को क्या कर लिया था, ऐसा पकड़ लिया। यब्बोक नदी के किनारे अकेला बैठकर रात के बाद तो परमेश्वर का ऐसा पकड़ कर रखा, भोर होते वक्त प्रभु ने बोला तू मुझे छोड़। प्रभु ने इसने क्या बोला, जब तक आशीर्वाद नहीं देगा तब तक ना छोड़ूंगा। नहीं है क्या? आखिर में प्रभु उनको क्या दिया? बोला तेरा नाम याकूब क्या कर रहा हूं, बदल रहा हूं, क्या बना रहा हूं। ये इसको मालूम है, किसको? मरियम को। इसलिए यीशु के पैर को क्या कर लिया, पकड़ लिया। तब यीशु ने बोला मुझे छोड़ क्योंकि मैं अभी तक पिता के पास। क्यों पिता के पास जाना था यीशु को? हाँ, क्योंकि यीशु अपने आप को पहले क्यों प्रकट नहीं किया, उसके बाद पिता के पास जाना क्यों बोला? वो इसलिए था, वो मरे हुए में से जी उठने के बाद पुराने करार के सारे भक्त लोगों की आत्माओं को लेकर आ रहा था। कहाँ छोड़ने के लिए? ये सिय्योन पहाड़ पर छोड़ने के लिए।
समझ रहे हैं? सिय्योन पहाड़ पर छोड़ने के लिए। इसलिए बोला मैं पिता के पास जा रहा हूं, उसके बाद इसका अर्थात इन सबको वहां छोड़कर वापस आऊंगा। मेरे भाइयों से कह देना मैं उनको कहां मिलूंगा? गलील में मिलूंगा। अर्थात ये सबके सब यीशु मसीह के मृत्यु के बाद कहां पहुंचाए गए लोग हैं? सिय्योन पहाड़ पर। इसलिए इफिसियों के पत्र में वो कहता है पृथ्वी से निचले भागों में उतरा था और बंदियों को बांध कर ले गया और बांध कर लेकर लेकर गया और उनको उनको क्या दिया? भेंट दिया, प्रतिफल दिया कर। अर्थात वो यही बात था, ये पुराने करार के लोग उनकी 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 आत्मा और प्राण जो अधोलोक में पाए जा रहे हैं उनको स्वर्गीय स्थान का प्रतिफल एक प्रकार से ये सिय्योन पहाड़ पर उनको पहुंचा दिया। इसका मतलब ये सिय्योन पहाड़ जहां जिसके पास हम आए हैं उसके बारे में बोल रहे हैं। जिस पहाड़ के पास हम आए हैं वो पहाड़ के बारे में बोल रहे हैं। कौन सा पहाड़ है? सिय्योन पहाड़। वो कहाँ पर है? जीवित है परमेश्वर का नगर। वहां एक स्वर्गीय यरूशलेम है, वो यरूशलेम में पाया जाता है। यह कौन सा? यह सिय्योन पहाड़। और पहाड़ पर कौन कौन है? पहले कौन है? लाखों स्वर्गदूत। दूसरा कौन है? पुराने करार के भक्त लोगों की आत्मा है। तीसरा क्या है? हम्म
और सबके न्यायी परमेश्वर के पास परमेश्वर
सबके न्यायी परमेश्वर। यह कौन है? पिता परमेश्वर भी कहाँ रहता है? इसी पहाड़ पर रहता है। कौन सा पहाड़ है? सिय्योन पहाड़। तीसरा पिता परमेश्वर। और आगे
और सिद्ध किए हुए धर्मियों की आत्माओं
यह कौन है? सिद्ध किए हुए धर्मियों की आत्माएं। यह कौन है? नए करार के विश्वासी लोग। हमने इन दिनों में देखा पुराने करार के पुराने करार के कोई बलिदान किसी को सिद्ध नहीं किया, लेकिन यीशु मसीह के बलिदान के द्वारा हम क्या किया गया है? सिद्ध। इसका मतलब सिद्ध किए गए आत्माएं कौन है? नए करार के विश्वासियों की आत्मा। इसका मतलब आज एक व्यक्ति मरते हैं तो कहाँ जाता है? हेलो, यहां भटकते नहीं रहेगा। कहाँ पहुंचता है? सीधा कहाँ पहुंचता है? स्वर्ग पहुंचता है, क्योंकि यह स्वर्गीय सिय्योन पहाड़ पर वे भी रहते हैं, अर्थात नए करार के विश्वासी लोग। आगे
और नई वाचा के मध्यस्थ यीशु और छिड़काव के उस लहू के पास आए हो जो हाबिल के लहू से उत्तम बातें कहता है।
ये पहाड़ पर कौन भी है? प्रभु यीशु है। वह कहाँ बैठा है? पिता के दाहिने। इसका मतलब यह सब के सब कहाँ पर है? यह सिय्योन पहाड़ पर। आगे और ये लिखा है, और उसमें क्या भी है? यीशु मसीह का लहू। इसका मतलब वह पहाड़, थोड़ा कल्पना करो, थोड़ा कल्पना करो, जिस पहाड़ के पास हम आए हैं, कहां पर आई है? जीवित है परमेश्वर का नगर, उसमें यरूशलेम। वह यरूशलेम में है कौन सा पहाड़ है? कौन सा पहाड़ है? ये सिय्योन पहाड़। वो सिय्योन पहाड़ में कौन कौन है? कौन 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 है? पिता परमेश्वर है, प्रभु यीशु मसीह है, लाखों स्वर्गदूत है, पुराने करार के भक्त लोगों की आत्माएं हैं और नए करार के भक्त लोगों की आत्माएं भी कहाँ हैं? ये सिय्योन पहाड़ पर है। नए करार के भक्त लोगों की आत्माएं कैसे जाएगा वहां? स्तिफनुस मरने के बाद क्या कहता है? मैं अपने वो स्वर्ग को खुला हुआ देखा। उसके बाद क्या कहता है? मैं अपनी आत्मा आपके हाथों में सौंपता हूँ। किसको बोला? यीशु को। क्योंकि यीशु क्या हो गया था वहां? खड़ा हो गया था। कहाँ? इसी पहाड़ पर पिता के देने बैठा था। यूहन्ना स्तिफनुस ऊपर पहुंच रहा है, उस वक्त यीशु क्या हो गया? खड़ा हो गया। हेलो, यीशु पिता के देने बैठा है लिखा है, लेकिन स्तिफनुस को स्वीकार करने के लिए यीशु क्या हो गया? खड़ा हो गया। हेलो, जब आप और मैं स्वर्ग पहुंचता है, यीशु में खड़े होकर स्वीकार करेगा। Praise the Lord. खड़े होकर किसको स्वीकार करते हैं? हैं? जो आपका सबसे निकट नहीं है क्या? नहीं है क्या? आप जिनसे आदर करते हैं वो क्या करता है? आप उनका क्या करेगा? खड़े होकर स्वीकार करेगा। जब स्तिफनुस ये पृथ्वी से मरकर स्वर्ग पहुंच रहा है, यीशु मसीह क्या हो गया? खड़ा हो गया। किस लिए? उसको स्वीकार करने के लिए। और स्तिफनुस अपनी आत्मा उसके हाथ में दिया। तो इसका मतलब स्तिफनुस मरने के बाद कहां पहुंचा है? नीचे नहीं गया, कहां गया? ऊपर। इसका मतलब आज भरने मार, मरने वाले सारे भक्त लोग कहां पहुंचता है? सीधा ये स्वर्गीय सिय्योन पहाड़ पर पहुंचता है।
सर सर पर ये अधिकतर अच्छे पास्टर्स लोग इस बात को सिखाते कि मरने के बाद अब्राहम की गोद में जाते, स्वर्ग न्याय के बाद जाएंगे।
नहीं नहीं नहीं, अब वही तो मैं बोला हूं।
क्या तर्क देते?
क्यों? यहां तो, तो है लिखा है, यहां लिखा है, यहां क्या लिखा है? ये पहाड़ सिय्योन पहाड़ कहां पर आई है? स्वर्ग में लिखा ना। ये, ये सिय्योन पहाड़ कहां पर है? स्वर्ग में ना, पक्का है ना, कोई डाउट है क्या? क्या लिखा है? जीवित परमेश्वर का नगर स्वर्गीय यरूशलेम, वहां है ये पहाड़। और ये पहाड़ में कौन कौन है? पिता है, पुत्र है, पवित्र स्वर्ग लाखों स्वर्गदूत है, और पुराने करार के भक्तों की आत्माएं हैं, और नए करार के भक्तों की नहीं है, सिद्ध किए हुए भक्तों की आत्माएं। कौन है वो? नए करार के लोग कहां पर है? स्वर्ग में पाए जाते। यह स्पष्ट है, वहां है।
दूसरा, स्तिफनुस मरने के बाद अपने आप को कहां, किसका हाथ में समर्पित किया? उसने देखा स्वर्ग खुला है, यीशु खड़ा है, और ये अपने आत्मा किसके हाथ में दिया? उसके हाथों में दिया, है कि नहीं? इसका मतलब वो गया कहां? स्वर्ग। नए करार के सब भक्त लोग मरने के बाद सीधा कहां जाता है? स्वर्ग ही जाए। वो इस बात का प्रमाणित है, वो प्रमाणित किया गया वहां कोई नर अधोलोक में अब्राहम का गोद में नहीं जाएगा, सीधा कहां जाएगा? वो सिय्योन पहाड़ पर। लिखा है हम उसके पास आए हैं। Praise the Lord. वहां पिता है, पुत्र है, यीशु मसीह का लहू है। पुराने करार के भक्त लोगों की आत्माएं हैं, नए करार के भक्त लोगों की आत्माएं हैं। हम उस पहाड़ के पास आया। कौन? हेलो, कौन आया उस पहाड़ के पास? गौर से बोलिए ना। आप कहां पर है? आप तो raipur में बैठा है। हेलो, आप तो कहां बैठा है? raipur में। लेकिन लिखा है आप उसके पास आया। किसके पास? ये सिय्योन पहाड़ के पास। वो कहां पर है? ये कैसे पहुंचता है? हाँ, आप पृथ्वी पर घुटना टेके आप स्वर्गीय स्थानों में पहुंचता है। शारीरिक रूप में पृथ्वी पर जरूर है, <clears throat> लेकिन आत्मिक रूप में <clears throat> हम स्वर्गीय स्थानों में पहुंच जाता है। अब सीनै पहाड़ के पास इजरायली लोग, जब परमेश्वर सीनै पहाड़ पर उतर आया, इजराइल लोग बोला ये परमेश्वर हमसे बात नहीं करना, लेकिन ये पहाड़ के पास जाएं। वे लोग एक ही बार परमेश्वर का शब्द सुना था, नहीं है? हेलो, कहाँ? सीनै पहाड़ पर पहली बार परमेश्वर का शब्द सुन लिया, बोला ये परमेश्वर आगे हमसे बात मत करना। लेकिन ये पहाड़ कौन सा पहाड़ है? ये सिय्योन पहाड़। यह पहाड़ के पास आकर ये परमेश्वर का शब्द एक बार सुनेगा तो हमेशा सुनने का सुनना चाहेगा। Praise the Lord. एक बार इसका शब्द सुनेगा तो चाहेगा बार बार वो हमसे क्या करें, बातें करें। पुराने करार के लोग परमेश्वर के समीप जाने के लिए डरता था, भयभीत होते थे। नए करार में हमारे लिए एक महायाजक है, उसके दाहिने बैठा है। कौन? प्रभु यीशु, जिसके कारण हियाव बांध कर जा सकता है। वो कब जा सकते हैं? जब कभी सहायता चाहिए उन हर वक्त जा सकते हैं। हालेलुया। इस्राएल और परमेश्वर की उपस्थिति से डरा, वो कहा कि ये परमेश्वर हमसे बातें ना करें। लेकिन नए करार की हमारी विशेषता, हम कभी भी उस खुदा के पास जा सकते हैं जो सिय्योन पहाड़ पर है। वो उनकी आवाज आज हमें डराने वाला आवाज नहीं, बल्कि निराशा में बैठा व्यक्ति को आशा देने वाला बात शब्द है। निर्बल व्यक्ति को बल देने वाला शब्द है। आमीन। कमजोर व्यक्ति को बलवंत करने वाला शब्द है, यह परमेश्वर का शब्द है। इसलिए जब कभी हमें सहायता चाहिए, हम क्या कर सकते हैं? हियाव के सा, साथ उसके पास जा सकते हैं। Praise the Lord. तो हम सीनै पहाड़ के पास नहीं आया, कौन सा पहाड़ के पास? अब वहां पिता है, पुत्र है, यीशु मसीह का लहू है। लहू किस लिए? लहू इसलिए है कि वो महायाजक के पास जाए। ये महायाजक कौन है? प्रभु यीशु मसीह। उसने क्या लेकर गया था? महायाजक लहू लेकर जाता कहाँ है? अति पवित्र स्थान में। तो ये अति पवित्र स्थान कहां पर है अभी? अति पवित्र स्थान क्यों? अति पवित्र स्थान में परमेश्वर की शकीना रहता है। वैसा है तो प्रभु यीशु मसीह जो हमारा महायाजक है, अपना खून अपने आप को बलिदान करके दिया और अपना लहू लेकर, अपना लहू लेकर परमेश्वर जहां रहता है अर्थात स्वर्ग में प्रवेश कर लिया, वहां लहू दिया। इसलिए लहू कहां रखा है? वो स्वर्ग में, वो तंबू में रखा है। पृथ्वी का तंबू, मिलाप वाला तंबू का अति पवित्र स्थान में परमेश्वर की शकीना रहने वाली अनुग्रह का सिंहासन के ऊपर क्या रखता था? लहू छिड़क देता था। वैसा ही प्रभु यीशु मसीह महायाजक होकर स्वर्गीय तंबू, स्वर्गीय तंबू, स्वर्गीय तंबू मतलब जहां परमेश्वर रहता है वो क्या हो जाता है? परमेश्वर का तंबू बन जाता है। वहां उस लहू को रखा है। इसलिए यह पहाड़ के पास आए। पहाड़ के पास आता कब है? जब कभी आप उसका नाम लेकर प्रार्थना करते हैं। जब कभी आप प्रार्थना करते हैं कहां पहुंचता है? हेलो, कहां पहुंचता है? ये सिय्योन पहाड़ के पास आते हैं। तो क्या करना पड़ेगा? सबसे पहले ये लहू से शुद्धिकरण को प्राप्त करना पड़ेगा। Praise the Lord. तभी आपकी प्रार्थना सुनेगा। पिछले दिनों मैंने कहा था, हम सीधा जाकर मेमोरेंडम दे देता है, हेलो, आवेदन दे देता है, ये चाहिए वो चाहिए, ये करना प्रभु। हम कई बार प्रभु को ऑर्डर देने वाला बनता है, है? हमारी प्रार्थना कई बार ऐसा है, हम स्वामी प्रभु हमारा नौकर है, नहीं है क्या? हेलो, हम कौन? मालिक, और प्रभु कौन? हमारी बात को मानने वाला हमारा सेवक। प्रभु ऐसा कर लेना। हेलो, अच्छा है, हमारी प्रार्थना में सुधार करके वहां पहुंचाने वाले एक हमारे साथ है, इसलिए बच जा रहे हैं।
नहीं समझा? कौन? पवित्र आत्मा। क्योंकि हमें नहीं मालूम कैसा प्रार्थना करना चाहिए, क्योंकि हम ऐसा है, हम क्या देता है, ऑर्डर देता, प्रभु कर, आपका नौकर है ना वो, बीच में कौन खड़ा है? पवित्र आत्मा। वो वहां पहुंचा, वो पहुंचाने लायक बना देता। धन्यवाद दो उस पवित्र आत्मा का। Praise the Lord, hallelujah. क्योंकि हम नहीं जानते कैसे प्रार्थना करना चाहिए, ये प्रभु को भी मालूम है। हेलो, चिंता मत करना, प्रभु आपको मारेगा पीटेगा नहीं है, क्योंकि उसको मालूम है इसको कुछ आता नहीं है। प्रेज, हमको अच्छा अच्छी तरह से कौन जानता है? परमेश्वर जान, उसको मालूम है इसको प्रार्थना करना आता नहीं, इसलिए उसको क्षमा कर रहा है। और बीच में कौन खड़ा है? ये पवित्र आत्मा हमारी प्रार्थनाओं को वैसा ही बनाकर वहां पहुंचाता है। धन्यवाद दें उस पवित्र आत्मा का जो हमारी प्रार्थनाओं में हमारी सहायता करता है। Praise the Lord. तो हम वहां जाने से पहले, आप प्रार्थना में ठहरने से पहले उस लहू के द्वारा क्या किया जाना है? शुद्ध किए जाना अनिवार्य है। इसलिए वो लहू कहाँ रखा है? वो सिय्योन पहाड़ पर रखा है, ताकि हम शुद्ध किए जाएं। वहां एक व्यक्ति नहीं है, कौन है? पवित्र आत्मा। वो कहाँ पर है? वह इस पृथ्वी पर हमारे साथ है। यीशु ने कहा, मैं पिता से मांग कर तुम्हारे लिए एक सहायक को भेजूंगा। पेंतिकुस्त के दिन में पवित्र आत्मा की सामर्थ्य अन्य भाषा चिन्ह के साथ प्रकट होकर इस पृथ्वी पर आया है। आज ये पवित्र आत्मा परमेश्वर कहाँ पर है? पृथ्वी पर है। वो हमारी क्या करता है? सहायता करता है। हमें स्वर्ग ले जाने के लिए तैयारी करने का काम कर रहा है पवित्र आत्मा। यह पवित्र आत्मा जाएगा कब है मालूम? हमको लेकर ही जाएगा। Praise the Lord. पुनरुत्थित शरीर प्राप्त किए हुए हम जब कलीसिया यहाँ से उठा लिया जाएंगे, तभी ही ये पवित्र आत्मा भी यहाँ से स्वर्ग पहुंचेगा। तब तक इस पृथ्वी पर हमारे लिए सहायक रूप में कौन है? पवित्र। स्वर्ग में पिता है, पुत्र है, उसका लहू है। पृथ्वी पर पवित्र आत्मा है। अर्थ स्वर्ग हो पृथ्वी पर हो, हम सुरक्षित हैं। हालेलुया। स्वर्गीय स्थानों में क्या ना हो, पृथ्वी पर क्यों ना हो, हम अकेला नहीं, सहायता करने के लिए परमेश्वर साथ है। पृथ्वी पर पवित्र आत्मा परमेश्वर है तो स्वर्ग में पिता और पुत्र भी है। हालेलुया। हम हमसे बढ़कर इस पृथ्वी पर कौन आशीषित है? Praise the Lord, hallelujah. कोई नेता हमारे समान नहीं है। Praise the Lord. कोई नेता हमारे समान नहीं है। उनको हो सकता है यहाँ कोई उनकी सहायता करने के लिए हो, पृथ्वी पर नेता का सता सहायता करने के लिए और नेता हो सकता है, नेता की सहायता करने के लिए कोई अधिकारी हो सकता है, लेकिन विश्वासियों की अधिकार सहायता करने के लिए पृथ्वी पर कोई नेता नहीं है तो भी परमेश्वर पवित्र आत्मा है, वह काफी है।
Praise the Lord. पृथ्वी के नेता की सहायता करने के लिए केवल पृथ्वी पर ही कोई है, ऊपर कोई नहीं है, लेकिन हमारा ऊपर भी है। हालेलुया। इसलिए मैंने कहा हम ही पृथ्वी पर भी वी वी I P लोग हैं। कौन है? V V I P, very very important persons. यदि भी हो सकता है दुनिया के नजर में, दुनिया के लिए हम कोई काम का नहीं है अभी, तो भी स्वर्ग का परमेश्वर के नजर में हम काम का है। Praise the Lord. हम विश्वास से वो सिय्योन पहाड़ के पास जाने वाले हो जाएं। हमारे लिए वहां एक महायाजक है, हमारा परमेश्वर है, वो हमारा पिता है। Hallelujah, hallelujah. पुराने करार के लोग परमेश्वर की उपस्थिति से डर गया, भयभीत हो गया, बोला यह परमेश्वर हमसे बात मत कर। क्यों? क्योंकि परमेश्वर उनके लिए एक डराने वाला व्यक्ति जैसा दिखा। लेकिन नए करार के हमारे लिए वो डराने वाला नहीं है, वो हमारा बाबूजी है। हेलो, वो हमारा कौन है? पिता है। वो हमारा पिता है। पुराने करार में एक भी भक्त कभी भी परमेश्वर को परमेश्वर को पिता नहीं कहा। हेलो, पुराने करार के एक भी व्यक्ति परमेश्वर को पिता नहीं कहा। पिता परमेश्वर का शब्द लेता ही नहीं था, याहवे शब्द पूरा नहीं लेता था, लिया तो भी बीच में याह बोलकर बंद करता था, क्योंकि परमेश्वर का नाम लेने से भी वे डरते थे। वे कहता क्या था? अब्राहम, इसहाक और याकूब का परमेश्वर। हमारा पहला परमेश्वर कहने में डरते थे। कहा प्रार्थना करते वक्त तो भी इब्राहिम, इसहाक और याकूब का परमेश्वर कहता था। लेकिन नया करार के हम जो यीशु पर विश्वास किए हैं, हमारी विशेषता स्वर्ग का परमेश्वर हमारा पिता बन गया है, हम उसके संतान बन गए हैं। आज हम उसकी उपस्थिति में जाने में डरने की जरूरत नहीं है। जैसे एक बच्चा अपने पिता के पास निडर होकर जाते हैं, वैसा हम अपना स्वर्गीय पिता के पास निडर होकर जा सकते हैं। और उसका शब्द हमारे लिए डरावना शब्द नहीं है, बल्कि सांत्वना का शब्द रहता है। हमें हिम्मत देने वाला शब्द रहता है, हमें हियाव देने वाला शब्द रहता है। इसलिए हम जाए उस सिय्योन पहाड़ के पास जहां हमें सहायता मिलता है। Hallelujah, praise the Lord. प्रभु हमारी सहायता करें। जाकर नाश्ता करके आ जाए।